पहला, स्टेबल, डिसिजिव गवर्मेंट, दूसरा, सस्टेन रिफॉर्म्स, और तीसरा, ग्रासरूट पर, सोश्यो एकोनॉमिक एम्पावर्मेंट, बीते वर्षों में, बड़े पहमाने पर, लोगों को बैंक खातों से जोड़ा गया, उन्हें फ्री हेल्थ केट ट्रीट्मेंट की सुविधा मिली, सेफ सेनिटेशन, बिजिली कनेक्शन, आवास, नल से जल, और दूसरे सोशल इंफ्रासेक्टिर की पहुंच, करोडों लोगों तक हुई, पिछले कुछ वर्षों में, भारत की जितनी बड़ी आबादी के जीवन में, ये बड़लाव आया है, वो कई विक्सित देशों की जन संख्या से भी जादा है, इसे करोडों को, करोडों गरीबों को, गरीबी से बहार विकानने में मदद मिली है, आज करोडों लोग, गरीबी से निकल कर, मिडल क्लास के स्तर तक पहुंच रहे हैं, आज भारत में, करोडों लोगों की क्वालिटी अप लाइप में बड़लाव आया है, आज गाउं गाउं तक, इंटरनेट पहुंचाने के लिए, छे लाग किलोमेटर, शिक्स संसेट थाउजन किलोमेटर से ज़्यादा, आप्तिकल फाइबर बिछाये जा रहे हैं, पिछले नव वर्षों में, देश में, ब्राउन बेंड यूजर्थ की संख्या, तेरा गुना बढ़ चुकी है, पिछले नव वर्षों में, इंटरनेट कनेक्शन्स, तीन गुना से ज़्यादा हो चुके हैं, आज, रूरल इंटरनेट यूजर्थ की संख्या, अर्बन यूजर्थ की तुल्ना में, ज़्यादा तेजी से वड़ रही हैं, इसके अज़ावा, भारत, दूसरा सबसे बड़ा, मोबाइल फोन बनाने वाला देश बन चुका हैं, इससे भारत में दुनिया का सबसे बड़ा, एश्पिरेशनल क्लास तैयार हुआ हैं, भारत के लोग चाहते हैं, कि उन्हें बेटर प्रोडक्स, बेटर सर्विसीज, और बेटर इंफ्रास्टर्चर मिलें, बारत के लोगों की आकांशाओं को पूरा करने के लिए, एनरजी बहुत बड़ा फैक्टर है, इंडिस्रिस से लेकर के ऑफिसिस तक, फैक्टरिस से लेकर के घरों तक, भारत में एनरजी की जरूरत, एनरजी की मांग बढ़ती ही जा रही है, भारत में जिस तेजी से विकास हो रहा है, उसे देखते हुए, ये माना जा रहा है, कि आने वाले वर्षों में, भारत में अनेक नए शहर बनने वाले, इंटरनेशनल एनरजी एसोसेशन ने भी, कहा है, कि भारत इस दसक में, भारत की एनरजी डिमांड दुनिया में सबसे ज़्यादा होगी, और यही पर आप सभी इन्वेस्टर्स के लिए, एनरजी सेक्टर के स्टेक होल्डर्स के लिए, भारत नई आपर्चुनिटीज ले करके आया है, आज ग्लोबल ओइल दिमांड में, भारत की हिस्सेदारी फाइव परसंड के आसपास है, झाल के लिए बारत के लिए एक लिए,